हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे Learning Group चैनल पे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की करंट अफेयर वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हाल ही में राइट टू डिस्कनेक्ट एक्ट लागू करने की घोषणा किस देश ने की है? हाल ही में राइट टू डिस्कनेक्ट एक्ट ये लागू करने की घोषणा की है ऑस्ट्रेलिया ने। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। ऑस्ट्रेलिया में ये एक्ट 26 अगस्त से लागू हो जाएगा। क्या है ये डिस्कनेक्ट एक्ट, ये भी देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया का एक एक्ट था फेयर वर्क एक्ट 2009, जिसमें संशोधन किया गया है। अब इसका नाम फेयर वर्क अमेंडमेंट एक्ट 2024 कर दिया गया है, जिसे दूसरे नाम से पुकारा जा रहा है right to disconnect act. Right to disconnect act इसे इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इस एक्ट के अनुसार किसी भी कर्मचारी को अपने वर्क आवर्स के बाद अपने बॉस की कॉल या ईमेल का जवाब देना जो है वो ज़रूरी नहीं किया गया है। इस एक्ट में ये कहा गया है कि वर्क आवर्स में ही आप काम करेंगे, जब आपके वर्क आवर्स ख़त्म हो जाएंगे तो आपको किसी भी ऑफिशियल काम का रिप्लाई करने की या ऑफिस की कॉल उठाने की ज़रूरत नहीं है। और हाल ही में ये ऑस्ट्रेलिया द्वारा घोषणा की गई है कि इसको लागू किया जाएगा 26 अगस्त 2024 से। ऑस्ट्रेलिया को मैप में देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया मैप पे कहाँ पे लोकेट करता है। मैप में देखिए ये ऑस्ट्रेलिया है, एक तरफ से इंडियन ओशन और दूसरी तरफ से पैसिफिक ओशन से ऑक्यूपाई करा हुआ है। नेबरिंग कंट्री की बात करें तो Papua New Guinea, Indonesia, New Zealand, ये इसकी नेबरिंग कंट्री जो है वो कही जा सकती हैं। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा और यहाँ की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। इतना जो है रिलेट करके आप ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा महिला पुलिस कर्मचारियों को एक साल का मातृत्व अवकाश देने की घोषणा की गई है? ये घोषणा की है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने। इन्होंने महिला पुलिस कर्मचारियों को एक साल का मातृत्व अवकाश देने और जब तक बच्चा तीन साल की उम्र का नहीं हो जाता तब तक इन महिला पुलिस कर्मचारियों को उनके पति या फिर माता-पिता के स्थान पर ही तैनात किया जाएगा। ये घोषणा जो है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री द्वारा हाल ही में की गई है। क्वेश्चन रिलेटेड है तमिलनाडु से, तो चलिए मैप में देखते हैं तमिलनाडु को। इंडिया के मैप में तमिलनाडु एक साउथ इंडियन स्टेट है। इसकी नेबरिंग स्टेट्स हैं केरला, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, और एक तरफ से ये स्टेट अपनी बाउंड्री शेयर करती है बे ऑफ बंगाल से। तो तीन स्टेट्स जिसके साथ ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है कौन कौन सी हैं? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला। तमिलनाडु की कैपिटल की बात करें तो तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और यहाँ के प्रेजेंट गवर्नर हैं आर एन रवि। इतना जो है रिलेटेड आप तमिलनाडु के बारे में याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया है, इसका क्या नाम है? भारत ने अपना पहला रिन्यूएबल हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च कर दिया है और इसका नाम है रूमी वन। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। अदर ऑप्शन की बात करें तो हाल ही में भारत ने ई ओ एस एटीन को भी लॉन्च किया है। ई ओ एस है अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट, इसको 16 अगस्त को लॉन्च किया गया था।
फर्स्ट प्राइवेट डेवलप्ड सैटेलाइट है विक्रम एस और सेकंड अग्निकुल। इन दोनों के नाम भी आपको रिलेटेडली याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? पहला राज्य देश का जिसने यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू किया है वो महाराष्ट्र बना है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। केंद्र ने इस स्कीम को 1 अप्रैल 2025 से लागू करने की घोषणा की है। 2025 से ये स्कीम जो है केंद्र के सभी कर्मचारियों पे लागू हो जाएगी। इसे शॉर्ट में यूपीएस भी बोल रहे हैं। केंद्र के कर्मचारियों को ये ऑप्शन दिया जाएगा कि वो एनपीएस के लिए जाना चाहते हैं या यूपीएस में अपना इंटरेस्ट दिखाना चाहते हैं। ये कर्मचारियों पर डिपेंड करेगा। एनपीएस के लिए भी वो जा सकते हैं और यूपीएस के लिए भी। यूपीएस की बात करें तो केंद्र सरकार द्वारा इसमें प्रावधान किया गया है कि अगर कर्मचारी जो है 25 साल या इससे अधिक वर्ष तक सर्विस अपनी देता है तो उसे जो है अपनी सैलरी का 50 परसेंट पेंशन जो है वो मिल जाएगी, जैसे कि ओल्ड पेंशन स्कीम में होता था। अगर उसकी सर्विस 25 साल से कम है तो उसको जो है मिनिमम पेंशन टेन थाउजेंड रुपीज़ और प्लस कुछ अदर प्रावधान जो है वो किए गए हैं। बट अगर वो 25 साल से कम उम्र की सर्विस देता है तो उसे जो फैसिलिटी अदर के अकॉर्डिंग कम मिलेगी। केंद्र के 23 लाख कर्मचारियों पे ये स्कीम जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2025 से लागू हो जाएगी। महाराष्ट्र ने इस स्कीम को देश में सबसे पहले लागू किया है। तो चलिए मैप में महाराष्ट्र को देखेंगे। ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र अपनी बाउंड्री जो है वो कितनी स्टेट्स के साथ शेयर करता है ये भी आपको पता होना चाहिए। गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा, छह स्टेट्स के साथ महाराष्ट्र जो है अपनी बाउंड्री शेयर करता है। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। यहाँ के प्रेजेंट मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और यहाँ के गवर्नर हैं C P Radhakrishnan. Next question है, नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने अयोग्य होगा यहाँ पे, अयोग्य क्रू मेंबर के साथ उड़ान भरने पर किस एयरलाइंस को 90 लाख का जुर्माना लगाया है? हाल ही में ये 90 लाख का जुर्माना जो है वो टाटा ग्रुप कंपनी की एयरलाइंस एयर इंडिया पे लगाया गया है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। इसके साथ साथ एयर इंडिया के दो अफसरों पर 12 लाख का जुर्माना भी लगाया गया है। तो ये आप याद रखेंगे कि जुर्माना जो है वो उसे लगाया गया है 90 लाख का एयर इंडिया की एयरलाइंस कंपनी को। आज की करंट अफेयर वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.